नमस्कार सभी साथियों को, स्वागत करता हूं सभी का इस YouTube channel पर जिसका नाम है study with PN Lodha. साथियों, शिक्षण विधियों का पेपर नंबर 31 आज आपके लिए लेकर आया हूं। इसके पहले हमने शिक्षण विधियों के 30 टेस्ट पेपर हल कर लिए हैं। देखिएगा, ये जो टेस्ट है ये रीट पात्रता परीक्षा जो जुलाई माह में आयोजित होने वाली है 2022 की जो रीट है उसके लिए 3rd grade शिक्षक भर्ती जो मुख्य पेपर है उसके लिए, 2nd grade शिक्षक भर्ती और 1st grade शिक्षक भर्ती, इन सभी चारों भर्ती परीक्षाएं हैं इनके लिए बेहद ही उपयोगी ये टेस्ट सीरीज है। आपको शिक्षण विधियों के पूरे 100 टेस्ट अवेलेबल करवाए जाएंगे इस यूट्यूब चैनल पर। तो निश्चित रूप से अगर सिलेक्शन चाहते हैं तो साथियों तैयारी एक बार यहाँ से आप आराम से कर सकते हो। 8 दिन तक तैयारी करेंगे तो निश्चित रूप से उसका फायदा आपको मिलेगा। साथियों, यहाँ पर हम बहुत ही शानदार प्रश्नों का संकलन आपके लिए लेकर इस 31वें टेस्ट में आए हैं। तो एक एक प्रश्न को व्याख्यात्मक रूप से हल करेंगे। चलिए देख लेते हैं पहला प्रश्न। पिछले 30 वीडियो देखने के लिए वीडियो के लास्ट में मैंने प्लेलिस्ट लगा दी है। लास्ट में यहाँ पर आपको एक प्लेलिस्ट दिखेगी, उस पर टच करके आप पिछले 30 ही टेस्ट अटेंड कर सकते हो। तो चलिए देख लेते हैं पहला प्रश्न। साथियों, प्रश्न संख्या 1 है आपके, सही विकल्प का चयन कीजिए। पहला विकल्प है पाठ्यक्रम मध्यस्थ चर, दूसरा विकल्प है छात्र आश्रित चर, तीसरा विकल्प है अध्यापक स्वतंत्र चर और चौथा विकल्प है इनमें से सभी सही है। तो देखो, यहाँ पर एक तो मध्यस्थ चर होता है, एक आपके आश्रित चर होता है और एक आपके स्वतंत्र चर होता है। यहाँ जो स्वतंत्र चर है वो अध्यापक को माना जाता है, आश्रित चर छात्र को माना जाता है और मध्यस्थ चर पाठ्यक्रम को माना जाता है, जो कि बिल्कुल यहाँ पर सही दे रखे हैं। तो फिर आपके जो चौथा विकल्प है इनमें से सभी सही है, ये वाला, ये आपके प्रश्न संख्या 1 का सही उत्तर होगा साथियों, चौथा विकल्प। चलिए दूसरे प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। आपके प्रश्न नंबर 2 है, प्रस्तावना के रूप में वार्तालाप से यह होता है कि बालक अध्यापक को सुनता है, वार्तालाप सीखता है, विषय वस्तु को ग्रहण करने के लिए तैयार हो जाता है और पाठ को सुनने लगता है। तो देखो, प्रस्तावना के रूप में जो हम बच्चों से प्रस्तावना प्रश्न पूछते हैं उससे क्या होता है, बालक अध्यापक को सुनता है। सिर्फ प्रस्तावना का इतना महत्व नहीं है साथियों, वार्तालाप सीखता है ये भी नहीं है, बल्कि प्रस्तावना के माध्यम से हम बालक को उस पाठ से जोड़ते हैं और बालक विषय वस्तु को ग्रहण करने के लिए तैयार हो जाता है। अर्थात विकल्प नंबर जो 3 है आपके प्रश्न संख्या 2 में, ये आपका सही आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर 3 पर। तो तीसरा प्रश्न देखेंगे। आपके प्रश्न नंबर 3 है, स्पष्टीकरण का दूसरा नाम क्या है? विश्लेषण, संश्लेषण, सारांश और आत्मीकरण। तो यहाँ सीधा सा प्रश्न पूछा गया है कि जो स्पष्टीकरण हम पाठ योजना के अंतर्गत करते हैं इसको एक और अन्य किस नाम से जाना जाता है। तो आपके प्रश्न संख्या 3 में जो सही आंसर है, स्पष्टीकरण का दूसरा नाम क्या है साथियों? आत्मीकरण है।
स्पष्टीकरण को आत्मीकरण भी कहा जाता है। यहाँ आपके तीसरे प्रश्न में कौन सा विकल्प सही है साथियों? चौथा विकल्प बिल्कुल सही है, आत्मीकरण वाला। ठीक है, तो तीसरे में चौथा विकल्प सही है। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर 4 पर। चौथा प्रश्न देखते हैं। आपके प्रश्न नंबर 4 है, सहसंबंध उपागम किसने दिया? जिलर के द्वारा सहसंबंध उपागम दिया गया, हर्बर्ट के द्वारा दिया गया, जेरोम एस ब्रूनर के द्वारा दिया गया या H C Morrison, Henry Clive Morrison के द्वारा दिया गया। तो यहाँ प्रश्न नंबर 4 में एक एक क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि एग्जाम में डायरेक्टली इसी प्रकार से आपसे टीचिंग मेथड के प्रश्न पूछे जाते हैं। तो जो सहसंबंध उपागम दिया गया साथियों, ये दिया गया था हर्बर्ट के द्वारा। किसके द्वारा? हर्बर्ट के द्वारा। विकल्प नंबर आपका 2 सही है प्रश्न नंबर 4 में। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर 5 की ओर। पांचवा प्रश्न देखते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। स्मिथ की रचना इनमें से कौन सी है? 4 यहाँ पर रचनाओं के नाम लिखे हुए हैं, इनमें से स्मिथ के द्वारा जो रचना लिखी गई है उसका आपको यहाँ पर जवाब देना है। विकल्प है आपके पास साइकोलॉजी इन टीचिंग रीडिंग, दूसरा विकल्प है साइकोलॉजी ऑफ the student, तीसरा विकल्प है साइकोलॉजी इन रेटिंग और चौथा विकल्प है साइकोलॉजी ऑफ the teacher. तो साथियों पांचवें प्रश्न में कौन सा विकल्प आपका सही है? जो स्मिथ की रचना है वो इनमें से कौन सी है? पांचवें प्रश्न में आपके जो सही उत्तर है स्मिथ की रचना है इनमें से साइकोलॉजी इन टीचिंग रीडिंग, जो कि पहला विकल्प है आपके साइकोलॉजी इन टीचिंग रीडिंग वाला, यही स्मिथ की रचना है। विकल्प 1 आपके पांचवें प्रश्न में सही रहेगा। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर 6 की ओर। लेकिन मैं आपको बता दूं कि टीचिंग मेथड के साथ साथ साइकोलॉजी के भी पूरे 100 टेस्ट यहां पर आपके लिए चल रहे हैं, जिसमें 40 टेस्ट आपके साइकोलॉजी के हो चुके हैं। हिंदी के भी आपके लगभग 40 टेस्ट होने वाले हैं। आप यूँ मानिए हिंदी के भी 40 टेस्ट होने वाले हैं और साथ में इसके भी पूरे आपको 100 टेस्ट मिल रहे हैं। राजस्थान जीके की 100 तो क्लास है और 100 ही यहाँ पर राजस्थान जीके के टेस्ट एनसीईआरटी और आरबीएससी की किताबों से आपके चल रहे हैं। तो चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर 6 की ओर। छठा प्रश्न है, दुख अनुभूति के समय वाचक का स्वर भारी होना क्या है? ध्वनिवशता के कारण ऐसा होता है, ध्वनि परिवर्तन के कारण ऐसा होता है, ध्वनि विभेदीकरण के कारण ऐसा होता है और ध्वनि विकार के कारण ऐसा होता है। जब हमें दुख की अनुभूति होती है तो हमारा जो स्वर है, हमारी जो आवाज़ है वो भारी भारी हो जाती है साथियों। ऐसा क्यों होता है? आपका प्रश्न नंबर 6 में जो सही आंसर है वो रहेगा विकल्प नंबर 1, ऐसा ध्वनिवशता के कारण होता है। इसको भी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन मानिएगा आप। विकल्प 1 आपके प्रश्न नंबर 6 में सही है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर 7 की ओर। तो चलिए सातवां प्रश्न देख लेते हैं आपके प्रश्न नंबर 7।
साथियों सातवां प्रश्न है, वह प्रविधि जिसमें विद्यार्थी अपना अध्यापन कार्य अध्यापक की देखरेख में पूर्ण करता है कहलाती है। स्व अध्ययन विधि, गृह कार्य विधि, पर्यवेक्षित अध्ययन विधि और मौखिक कार्य विधि। छात्र के द्वारा जो अध्यापन कार्य है वो अध्यापक की देखरेख में किया जा रहा है। अब स्व अध्ययन में तो क्या होता है, छात्र खुद ही अध्ययन करता है, उसमें अध्यापक की देखरेख नहीं होती है। साथियों ये विकल्प आपका आंसर नहीं रहेगा। गृह कार्य में भी ऐसा नहीं होता है, ना ही मौखिक कार्य में होता है। पिछले टेस्ट में ही मैंने आपको ऐसा प्रश्न बताया था पर्यवेक्षित अध्ययन विधि वाला, जिसमें डेजी जॉन मोरविल वगैरह इनके बारे में मैंने आपको डिटेल भी बताई थी। तो तीसरा विकल्प आपके प्रश्न संख्या 7 में सही है। पर्यवेक्षित अध्ययन विधि में अध्यापक देखरेख का कार्य करता है और छात्र अध्यापन करते हैं, अध्यापन मतलब पढ़ाई करते हैं। तो विकल्प 3 सही रहेगा आपके प्रश्न नंबर 7 में। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या 8 की ओर। आठवां प्रश्न देखते हैं साथियों, आपका आठवां प्रश्न है, इकाई योजना की सबसे बड़ी विशेषता है कि यह बड़ी होती है, यह स्पष्ट होती है, यह सुंदर होती है और यह समग्र होती है। तो बताओ प्रश्न नंबर 8 में जो इकाई योजना की सबसे बड़ी विशेषता पूछी जा रही है, दिए गए विकल्पों में से किस विकल्प में है? साथियों इकाई योजना की सबसे बड़ी विशेषता मानी जाती है कि यह कैसी होती है, समग्र होती है। समग्र मतलब इसमें सिर्फ एक ही पाठ नहीं होता है इकाई योजना में, इसमें आप अधिकतम 6 दैनिक पाठ योजनाओं का समावेश करके बच्चों को एक इकाई बनाकर उसको पढ़ा सकते हो, मतलब इकाई बना करके बच्चों को उसे पढ़ा सकते हो आप। तो विकल्प नंबर आपका जो 4 है प्रश्न नंबर 8 में, वो आपका सही आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या 9 की ओर। तो 9वां प्रश्न देखते हैं, अच्छे शिक्षण के रूप में किसको अधिक महत्व दिया जाता है? पाठ को अधिक महत्व दिया जाता है, अध्यापक को अधिक महत्व दिया जाता है, इकाई योजना को अधिक महत्व दिया जाता है और नियोजन प्रक्रिया को अधिक महत्व दिया जाता है। मोस्ट ऑफ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट इम्पोर्टेंट, क्योंकि ऐसे प्रश्न जब एग्जाम में आते हैं बहुत ज़्यादा चांसेज बढ़ जाता है गलतियां करने का। यहीं पर गलतियां कर लो कोई दिक्कत नहीं है, एग्जाम में गलतियां नहीं होना चाहिए साथियों। आपकी तैयारी इतनी अच्छे तरीके से यहाँ पर आप हो सकती है अगर आप चाहो तो। रेगुलर आपको बस टेस्ट सीरीज अटेंड करनी पड़ेगी। पिछली बार भी कई सारे विद्यार्थियों का चयन हुआ है, मेरे पास कई सारे विद्यार्थियों के मैसेज भी आए हैं। तो आप भी अब मेहनत कीजिए, निश्चित रूप से सिलेक्शन होगा। हमारा काम रहेगा जो हम करेंगे, आपका जो काम है वो आप करेंगे। टेस्ट सीरीज अटेंड करो, सेल्फ स्टडी करो, नोट्स बनाओ, ये चीज़ें साथियों बहुत इंपॉर्टेंट होती है सिलेक्शन के लिए। तो देखो अच्छे शिक्षण में सबसे ज़्यादा महत्व किसे दिया जाता है? नियोजन प्रक्रिया को। क्योंकि नियोजन प्रक्रिया का मतलब किससे लिया जाता है कि मुझे क्या पढ़ाना है, मुझे कैसे पढ़ाना है, किन उद्देश्यों की पूर्ति करनी है, किस विधि से मैं बच्चों को पढ़ाऊंगा, कौन से सहायक सामग्रियां मैं यूज़ करूंगा, ये सारी चीज़ें नियोजन प्रक्रिया के अंतर्गत आ जाती है। अतः अच्छा शिक्षण नियोजन प्रक्रिया में नियोजन प्रक्रिया में अच्छे शिक्षण को सर्वाधिक महत्व, सॉरी अच्छे शिक्षण में सबसे ज़्यादा महत्व किसे दिया जाता है? नियोजन प्रक्रिया को। तो चौथा विकल्प आपके नौवें प्रश्न में सही है। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या 10 की ओर। साथियों 10वां प्रश्न है आपके, किसने उपलब्धि परीक्षाओं को मानकीकृत व अमानकीकृत या शिक्षक निर्मित परीक्षण में वर्गीकृत किया? डगलस व होलैंड ने, मॉरिसन व सिम्पसन ने, बर्नन व बर्ट ने और इनमें से कोई भी नहीं। तो इनमें से कोई नहीं वाला विकल्प हम हटा देते हैं क्योंकि एग्जाम में ये आपका आंसर नहीं होता है। 10वें प्रश्न में जो सही आंसर है, यहाँ पर जो उपलब्धि परीक्षण होते हैं जिसमें छात्रों की उपलब्धि देखी जाती है उसको दो भागों में वर्गीकृत करने वाले मानकीकृत और अमानकीकृत जो प्रकार है या शिक्षक निर्मित है, ये वर्गीकरण किसके द्वारा किया गया है? डगलस व होलैंड के द्वारा। विकल्प 1 आपके प्रश्न संख्या 10 में सही रहेगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर 11 की ओर। तो साथियों 11वां प्रश्न देख लेते हैं। आपके प्रश्न नंबर 11 है, निम्न में से कौन सा शिक्षण सूत्र नहीं है? मूर्त से अमूर्त की ओर, ज्ञात से अज्ञात की ओर, विश्लेषण से संश्लेषण की ओर और अनुकरण से अभ्यास की ओर। यहाँ पर चार विकल्प है, चारों में ही आपको लग रहा होगा कि भाई शिक्षण सूत्र है, लेकिन एक ऐसा विकल्प है जिसमें जो लिखा रहा है वो शिक्षण सूत्र नहीं माना जाता है। मूर्त से अमूर्त की ओर भी शिक्षण सूत्र होता है कि बच्चों को पहले जो जानकारी हम दे रहे हैं उसका मूर्त आधार होना चाहिए, फिर धीरे धीरे ज्ञान को अमूर्तता की ओर बढ़ाना चाहिए। ज्ञात से अज्ञात की ओर भी शिक्षण सूत्र होता है कि जो चीज़ बालक पहले से जानता है, पहले से उसे ज्ञात है, पहले वो सिखाई जाए और फिर धीरे धीरे अज्ञात की ओर बढ़ाई जाए, मतलब जो चीज़ वो नहीं जानता है वो सिखाने का प्रयास किया जाए। विश्लेषण से संश्लेषण की ओर कि चीज़ों को तोड़ करके बताओ और फिर उनको जोड़ करके बताओ, तो ये विश्लेषण से संश्लेषण की ओर, ये तीनों ही शिक्षण सूत्र होते हैं। लेकिन अनुकरण से अभ्यास की ओर ये शिक्षण सूत्र नहीं माना जाता है। 11वें में आपके चौथा विकल्प सही रहेगा साथियों। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 12 पे
साथियों आपके 12वां प्रश्न है, विज्ञान शिक्षण की अवलोकन विधि की विशेषताएं हैं। अनुभव स्पष्ट एवं व्यवस्थित होता है, वस्तुओं एवं प्रक्रियाओं का प्रत्यक्ष दर्शन होता है, कल्पनाओं को ठोस आधार बनाने में सहायक है और इनमें से सभी। अवलोकन मतलब क्या होता है? किन्हीं चीज़ों को देखना, ठीक है, देख करके सीखना, तो इससे अनुभव स्पष्ट और व्यवस्थित भी होगा, वस्तुओं और प्रक्रियाओं का प्रत्यक्ष दर्शन भी होगा, कल्पनाओं को ठोस आधार बनाने में भी ये चीज़ सहायक होगी। अर्थात चौथा विकल्प जो उपयुक्त सभी वाला, यही आपका सही आंसर है साथियों प्रश्न नंबर 12 में। तो चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर 13 की ओर।
तो आपके प्रश्न नंबर 13 को हम देखते हैं। प्रश्न नंबर 13 आपसे क्या पूछ रहा है, पाठ योजना निर्माण का सर्वाधिक लाभ मिलता है, विद्यार्थियों को मिलता है, शिक्षक को मिलता है, प्रधानाध्यापक को मिलता है और इनमें से किसी को भी नहीं मिलता है। तो जो पाठ योजना का निर्माण किया जाता है साथियों, किसके द्वारा किया जाता है? अध्यापक के द्वारा किया जाता है। अध्यापक पाठ योजना का निर्माण करके किसको पढ़ाएगा? बच्चों को पढ़ाएगा। लेकिन अध्यापक को ये सारी चीज़ें पता रहेगी
कि मैं कौन सी शिक्षण विधि का प्रयोग करूंगा, मैं किस तरह से बच्चों के सामने प्रेजेंटेशन विषय वस्तु की देने वाला हूं, कैसे कैसे प्रश्न पूछने वाला हूं, कौन कौन सी सहायक सामग्रियों का प्रयोग करने वाला हूं। तो इस प्रकार पाठ योजना का जो सर्वाधिक लाभ मिलता है वो शिक्षक को मिलता है। किसको मिलता है? शिक्षक को मिलता है। साथियों 13वें प्रश्न में दूसरा विकल्प आपका सही है। कई सारे स्टूडेंट इसमें पहले विकल्प पे गए होंगे, लेकिन सेकंड विकल्प ही इसका ऑथेंटिक आंसर है साथियों। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर 14 की ओर। तो आपके प्रश्न संख्या 14 पे हम आते हैं। 14वां प्रश्न है, पाठ योजना में सर्वप्रथम किसके निर्माण की आवश्यकता होती है? प्रस्तावना की, शिक्षण उद्देश्यों की, सहायक सामग्री की और मूल्यांकन प्रश्नों की। तो देखो, पाठ योजना में सबसे पहले जो हम बनाते हैं, मूल्यांकन प्रश्न तो सबसे पहले नहीं बनाएंगे क्योंकि मूल्यांकन प्रश्न तो बाद ही बाद में बनाए जाते हैं। सहायक सामग्री सबसे पहले नहीं होती है, ना ही प्रस्तावना होती है, बल्कि सबसे पहले शिक्षण उद्देश्यों की आवश्यकता पाठ योजना में पड़ती है कि जो बच्चों को हम पढ़ा रहे हैं आखिर उनका उद्देश्य, कौन कौन से उद्देश्यों की पूर्ति इस पाठ के माध्यम से या इस जो प्रकरण है हमारा उसके माध्यम से हम करने वाले हैं। तो अतः शिक्षण उद्देश्यों की सर्वप्रथम आवश्यकता होती है पाठ योजना के निर्माण में। ठीक है, विकल्प आपके दूसरा विकल्प सही है साथियों, प्रश्न नंबर 14 में सेकंड विकल्प। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर 15 की ओर। तो आपके 15वां प्रश्न देख लेते हैं। आपके प्रश्न नंबर 15 है, 10 वर्षीय विद्यालय शिक्षाक्रम की अभिशंसा किसने दी? यूजीसी ने दी, राष्ट्रीय शिक्षा परिषद ने दी, कोठारी शिक्षा आयोग ने दी और मुदालियर आयोग ने दी। तो प्रश्न संख्या 15 में थोड़ा सोच करके आंसर बताइए। अगर याद है तो डायरेक्टली आप बता सकते हो, अगर याद नहीं है तो इस प्रश्न को नोट कर लेना साथियों, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। जो 10 वर्षीय विद्यालय शिक्षाक्रम की अभिशंसा दी गई थी वो कोठारी शिक्षा आयोग के द्वारा दी गई थी। कोठारी शिक्षा आयोग का नाम सभी ने सुन रखा होगा। 1964-66 में कोठारी शिक्षा आयोग का गठन किया गया था। मतलब इसका गठन तो 1964 में किया गया था, लेकिन इन्होंने अपनी रिपोर्ट 1966 में प्रस्तुत की थी, इसलिए कोठारी शिक्षा आयोग 1964-66 लिखा जाता है। तो थर्ड विकल्प आपके 15वें प्रश्न में सही है। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या 16 की ओर। साथियों आपके 16वां प्रश्न आपसे क्या पूछ रहा है, ये देखो 16वें प्रश्न को। किलपेट्रिक ने परियोजना विधि को कितने भागों में विभक्त किया है? 5 भागों में, 8 भागों में, 4 भागों में और 3 भागों में। आपको यहाँ पर किलपेट्रिक के अनुसार बताना है। एक चीज विशेष ध्यान देना, विशेष कैसी, कि किलपेट्रिक ने जो परियोजना विधि दी है इसमें करके सीखा जाता है, और करके सीखना किसकी विचारधारा थी? जॉन ड्यूवी की विचारधारा थी। किसकी थी? जॉन ड्यूवी की विचारधारा थी। साथियों यहाँ पर इसमें इन्होंने 6 पद बताए हैं। कितने पद बताए हैं?
जो परियोजना विधि है उसके सोपानों या पदों की संख्या कितनी है? 6 है। लेकिन यहाँ 6 तो विकल्प में ही नहीं है, मतलब पद या सोपान नहीं पूछे जा रहे हैं, बल्कि परियोजना विधि को जिन भागों में बांटा गया है वो आपसे पूछा जा रहा है। तो इस चीज़ पे विशेष फोकस कीजिएगा। किलपैट्रिक ने जो परियोजना विधि को जो अलग अलग भागों में डिवाइडेशन किया है उनके कितनी संख्या है? उनकी चार भागों में किलपैट्रिक के द्वारा परियोजना विधि को विभक्त किया गया है। तो थर्ड विकल्प आपके 16वें प्रश्न में सही है। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर 17 की ओर। साथियों 17वां प्रश्न देखेंगे, श्यामपट्ट का वास्तविक आकार कितना होता है? 26 वर्ग फीट, 28 वर्ग फीट, 30 वर्ग फीट और 24 वर्ग फीट। अब आप कहोगे कि श्यामपट्ट तो छोटा भी होता है, बड़ा भी होता है, एक नॉर्मल उसकी साइज भी होती है, बहुत बड़ी साइज भी होती है, बहुत छोटी साइज भी होती है, वो अलग चीज़ है साथियों। लेकिन उसका जो वास्तविक आकार है वो यहाँ पर आपको याद होना चाहिए। जो श्यामपट्ट का वास्तविक आकार है वो कितना होता है साथियों? 24 वर्ग फीट होता है। कितना होता है? 24 वर्ग फीट। आपको विशेष तौर पे ये प्रश्न भी याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर 18 की ओर। 17वें में आपके चौथा विकल्प सही है। तो आपके 18वां प्रश्न देख लेते हैं। 18वां प्रश्न देखो, एक चीज और कि जो 24 वर्ग फीट है, 24 वर्ग फीट है साथियों, वो 6 फीट तो लंबाई और 4 फीट चौड़ाई, इस प्रकार से श्यामपट्ट का वास्तविक आकार होता है 6 बाई 4 का। चलिए नेक्स्ट प्रश्न नंबर 18, भारत में सर्वप्रथम किस आयोग ने सहायक सामग्रियों के प्रयोग पर जोर अपने प्रतिवेदन में दिया था? मैकाले आयोग के द्वारा, कोठारी आयोग के द्वारा, नई शिक्षा नीति के द्वारा और इनमें से सभी के द्वारा। भाई दिया होगा सभी ने, लेकिन प्रश्न पूछने का जो तरीका है उससे आंसर सभी वाला नहीं रहेगा, क्योंकि ये कह रहा है सबसे पहले सभी ने एक साथ तो दिया नहीं होगा, क्योंकि सारे जो आयोग है, नीतियां हैं, वो अलग अलग समय पर आई थी साथियों। तो अतः आपके 18वां जो प्रश्न है इसमें भी कोठारी शिक्षा आयोग ही आपका सही आंसर होगा। दौलत सिंह कोठारी इस आयोग के अध्यक्ष थे और इन्होंने सबसे पहले भारत में सहायक सामग्रियों के प्रयोग करने पर जोर दिया था अपने प्रतिवेदन या अपनी रिपोर्ट में। तो सेकंड विकल्प आपके 18वें प्रश्न में सही है। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर 19 की ओर। साथियों 19वां प्रश्न देख लेते हैं। आपके प्रश्न नंबर 19 है, योजना विधि का प्रथम सोपान कौन सा है? परिस्थिति उत्पन्न करना, योजना का अनुभव करना, योजना का मूल्यांकन करना और योजना का नियोजन करना। एक तो प्रथम सोपान जब पूछा जाए तो वह मूल्यांकन सबसे पहले कदापि नहीं होता है, इसलिए मूल्यांकन वाला विकल्प तो हम यहाँ से पूर्ण रूप से हटा देते हैं। अब आपके पास 19वें प्रश्न में 3 विकल्प बच रहे साथियों। तो सबसे पहले योजना का अनुभव किया जाता है या योजना का नियोजन किया जाता है या परिस्थिति उत्पन्न की जाती है। तो जो योजना विधि है इसमें सबसे पहले क्या किया जाता है? परिस्थिति उत्पन्न की जाती है। क्या किया जाता है? परिस्थिति उत्पन्न की जाती है बच्चों के सामने कि उस परिस्थिति में बच्चे अपने आप को प्रेरित कर सके, बच्चों के सामने ऐसी कंडीशन या समस्या उत्पन्न कर दी जाती है कि उसका समाधान करने के लिए प्रयोजना विधि वहाँ पर लागू की जाए। तो विकल्प ए का आपके 19वें प्रश्न में सही है साथियों। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या 20 की ओर। आपके 20वां प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न संख्या 20 है, प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन की कौन सी विधि प्रभावशाली है? योजना विधि है, कहानी विधि है, व्याख्यान विधि है और वाद विवाद विधि है। प्राथमिक स्तर पर बात की जा रही है पर्यावरण अध्ययन की जो प्रभावशाली विधि है। प्राथमिक स्तर पर व्याख्यान विधि तो नहीं हो सकती, क्योंकि व्याख्यान विधि तो आप उच्च स्तर पर प्रयोग कर सकते हो, ठीक है, उच्च स्तर पर यह प्रयोग की जाती है ज़्यादातर, लेकिन प्राथमिक स्तर पर यह प्रभावशाली नहीं मानी जाएगी। फिर वाद विवाद विधि भी इसका आंसर नहीं हो सकता, क्योंकि छोटे बच्चे वाद विवाद करेंगे तो लड़ाई झगड़ा भी हो जाएगा, तर्क वितर्क वो नहीं कर पाते हैं, इतनी उनकी क्षमता नहीं होती है। अब योजना विधि या कहानी विधि, तो साथियों दोनों में से जो सही आंसर है वो है कहानी विधि। कहानी विधि यहाँ पर प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन की प्रभावशाली विधि हो सकती है, क्योंकि एक कहानी के माध्यम से बच्चों को यदि हम शिक्षण कराते हैं तो उससे क्या होगा साथियों, बच्चों की पहली चीज़ तो कहानी में रुचि ज़्यादा होती है और वो इंटरेस्ट के साथ उस चीज़ को सीखने की कोशिश करते हैं। तो दूसरा विकल्प आपके प्रश्न नंबर 20 में सही है। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर 21 की ओर। तो आपके 21वां प्रश्न, अनुसंधान विधि का गुण नहीं है, यह मनोवैज्ञानिक विधि है, क्रियाशीलता के सिद्धांत पर आधारित है। इस विधि का विकास आर्मस्ट्रांग ने किया था और छोटी कक्षाओं के लिए विशेष रूप से उपयोगी विधि है। तो मतलब चार यहाँ पर विकल्प है, इनमें से अनुसंधान विधि जिसको हम खोज विधि भी कह सकते हैं, मतलब इसको खोज विधि, ह्यूरिस्टिक विधि, अनुसंधान विधि इत्यादि नामों से जाना जाता है। तो मनोवैज्ञानिक विधि माना जाता है साथियों, बिल्कुल सही है पहला विकल्प तो। और आपको क्या देखना है, गुण नहीं है। दूसरा कह रहा है क्रियाशीलता के सिद्धांत पर आधारित है, मतलब बालक इसमें क्रिया के माध्यम से सीखता है, ये भी सही है। इस विधि का विकास आर्मस्ट्रांग ने किया था, ये भी सही है। तो मतलब आपके एक विकल्प बचा कौन सा, चौथा, और यही आपका आंसर होगा, क्योंकि ये कह रहा है कि छोटी कक्षाओं के लिए विशेष रूप से उपयोगी है। जी नहीं, अनुसंधान या खोज विधि छोटी कक्षाओं के लिए नहीं, बल्कि जो बड़ी कक्षा है, जो उच्च स्तर होता है उसके लिए उपयोगी मानी जाती है, क्योंकि छोटे बच्चे अनुसंधान का प्रयोग तो नहीं कर सकते। अतः विकल्प नंबर आपका 4 21वें प्रश्न में सही रहेगा। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या 22 की ओर। तो आपके 22वां प्रश्न साथियों, 22वां प्रश्न देखेंगे। शिक्षा में विकास को लेकर फ्रोबेल का मुख्य योगदान है वाणिज्यिक शिक्षालय, बालवाड़ी, पब्लिक स्कूल और लैटिन स्कूल। देखो फ्रोबेल ऑगस्टस फ्रेडरिक फ्रोबेल इनका पूरा नाम था, और इन्होंने एक विधि दी थी किंडरगार्टन विधि। कौन सी? किंडरगार्टन विधि। ये इनकी सबसे ज़्यादा फेमस है साथियों। इस विधि को शिक्षक भर्ती की तैयारी करने वाला जो प्रत्येक साथी है नाम जरूर सुना होगा इस विधि का, और लगभग 90% साथी इस विधि के बारे में जानते भी होंगे। देखो 22वें प्रश्न में जो सही आंसर है, फ्रोबेल का मुख्य रूप से शिक्षा में क्या योगदान है, बालवाड़ी इन्होंने स्थापित की थी, एक विद्यालय खोला था जिसका नाम क्या था? बालवाड़ी। विकल्प आपके दो सही है प्रश्न नंबर 22 में। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर 23 की ओर। तो 23वां प्रश्न देख लेते हैं। अध्यापक के कार्य की सफलता का मूल्यांकन इस तथ्य से किया जाता है कि वह छात्रों से वांछित, फिर रिक्त स्थान है, परिवर्तन लाने में कहाँ तक सफल हो पाया है। सामाजिक, व्यावहारिक, मनोवैज्ञानिक और प्रायोगिक। यहाँ रिक्त स्थान पर इन चारों में से एक विकल्प आएगा, तो कौन सा विकल्प रखोगे अंदर इसमें बताओ भाई। 23वें प्रश्न में कौन सा विकल्प आपका सही उत्तर होगा? देखो 23वें प्रश्न का जो सही उत्तर है, प्रश्न को पढ़ते हैं तब जाता वापस क्लियर हो जाएगा। अध्यापक के कार्य की सफलता का मूल्यांकन की जो अध्यापक कार्य कर रहा है उसकी सफलता का मूल्यांकन इस तथ्य से किया जाता है कि वह छात्रों से वांछित व्यावहारिक परिवर्तन लाने में कहाँ तक सफल हो पाया है। कौन सा परिवर्तन? व्यावहारिक परिवर्तन, क्योंकि व्यावहारिक मतलब जो चीज़ें व्यवहार में होती है उससे लिया जाता है। तो दूसरा ही विकल्प इसका बेस्ट आंसर है और यही फैक्ट आंसर भी रहेगा इसका, इसमें कोई चेंजेस नहीं होगा। आपके सेकंड विकल्प ही प्रश्न नंबर 23 में सही है साथियों। अब आज का सेकंड लास्ट मतलब 24वां प्रश्न देखेंगे। कमेंट करके हमें जरूर बताएं कि 25 में से आपका स्कोर कितना रहा और किसी प्रश्न में आपको कोई त्रुटि नजर आए तो बेझिझक आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो साथियों। वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक शेयर जो हमारी मेहनत है उसको सार्थक कर देता है। लेकिन फिर भी आप लाइक शेयर नहीं करते हो तो बड़ा दुख होता है। चलो कोई ना, 24वां प्रश्न देख लेते हैं। डाल्टन शिक्षण विधि का विकास किसके द्वारा किया गया? फ्रोबेल के द्वारा, WH Kilpatrick के द्वारा, मिस हेलन पार्कस्ट के द्वारा और डाल्टन के द्वारा। तो फ्रोबेल ने तो कौन सी विधि दी थी? किंडरगार्टन दी थी, तो ये आपका आंसर नहीं है। किलपेट्रिक ने प्रयोजना दी थी, ये भी आपका आंसर नहीं है। डाल्टन या मिस हेलन पार्कस्ट, 24वें में तीसरा या चौथा, तो साथियों 24वें में सही आंसर है कुमारी मिस हेलन पार्कस्ट के द्वारा डाल्टन शिक्षण विधि डाल्टन नगर में दी थी। ठीक है, डाल्टन ने नहीं दी थी, डाल्टन नगर में दी थी। तो तीसरा विकल्प आपके 24 में सही रहेगा। अब आज का अंतिम और 25वां प्रश्न देखते हैं। परीक्षा के दिनों में अधिकतर प्रयोग में ली जाने वाली प्रविधि है पर्यवेक्षित अध्ययन विधि, असाइनमेंट विधि, स्व अध्ययन विधि और प्रायोजना विधि। तो 25वें प्रश्न में कौन सा आंसर सही रहेगा? जब एग्जाम का टाइम आता है साथियों तो उसमें अधिकतर जो विधि प्रयोग में लाई जाती है वो है स्व अध्ययन विधि, मतलब जिसमें छात्र खुद ही अध्ययन करता है, मतलब सेल्फ स्टडी जिसको आप बोल सकते हो। तो लास्ट में सेल्फ स्टडी ही की जाती है ज़्यादातर। अतः विकल्प नंबर आपका जो तीसरा है प्रश्न नंबर 25 में थर्ड विकल्प आपका सही आंसर है। ये देखिए आपको ये जो एंड स्क्रीन दिख रही है यहाँ पे टच करके आप पिछले सभी टेस्टों को अटेंड कर सकते हो टीचिंग मेथड के। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को पूरा देखने के लिए।